नमस्कार आदाब दोस्तों, Hind Voice में आपका स्वागत है। मैं हूं इकराम। अगर आपका statebankofindia और जो मैं आगे बैंकों के नाम बताऊंगा उनमें खाता है तो सावधान हो जाइए। लाखों की तादाद में डेटा चोरी हुआ है और कल पुलिस ने गिरफ्तारी भी की है। और इतनी ज़्यादा मात्रा में डाटा चोरी, क्रेडिट कार्ड की डिटेल चोरी, डेबिट कार्ड की डिटेल चोरी, यहाँ तक कि आपके ईमेल का वो ईमेल जो आपके बैंकों में लगे हुए हैं, सीवीवी, ये सब चोरी हुए हैं, डेटा लीक हुआ है। पुलिस ने कल गिरफ्तारी की है और हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि 15 दिन पहले रिपोर्ट मिल चुकी थी और पुलिस इस पर काम भी कर रही थी, इसी वजह से कल गिरफ्तारी भी हुई है। 15 दिन पहले एक रिपोर्ट हमारे सामने आती है, पब्लिश होती है 12 और 13 अक्टूबर के बीच में। यहाँ पर पता चलता है कि देश के बड़े बैंक, जिसमें सबसे बड़ा नाम है, आता है statebankofindia, इनका डेटा डार्क वेबसाइट पर बिक रहा है। हैकरों ने बोली लगाई हुई है, वहाँ पर डेटा बिक रहा है। सिंगापुर की एक कंपनी साइबर सिक्योरिटी, जिसे कहा जाए साइबर सिक्योरिटी के लिए काम करती है, नाम है क्लाउड एस ई के। उसके विशेषज्ञ, उसके जो सुरक्षाकर्मी हैं यानी कि साइबर सिक्योरिटी टीम वाले, वो लगातार नज़र रखते हैं कि किस किस का डेटा चोरी हुआ है। तो वहाँ पर उन्होंने देखा कि statebankofindia और एक दो और बैंक, उनका डेटा चोरी हो रहा है और यहाँ पर लाखों की तादाद में बिक रहा है। तकरीबन 90 लाख लोगों के डेटा की बात बताई गई 15 दिन पहले, और कल दो लोगों को पुलिस ने झारखंड से गिरफ्तार किया है, जिनके पास से 4 लाख लोगों का डेटा जो statebankofindia के ग्राहक थे वो उनके पास से बरामद हुआ। लाखों की ट्रांजैक्शन की डिटेल उनके फ़ोन से बरामद हुई। ATM card, credit card, bank detail, IT के से जुड़े लोग और कारोबारी, इनका डेटा इनके पास से। और एक चीज़ और, तो बैंकों में खाता बंद करने का के लिए आप एप्लीकेशन देते हैं और उसके बाद मैसेज आता है कि खाता बंद हो चुका है, उसके प्रमाण और उनके जो मैसेज हैं उनके फ़ोन से मिले। सारी डिटेल आप लोगों के सामने रखने वाला हूं क्योंकि खबर बहुत बड़ी है और आप लोग एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। उसके बाद शेयर का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी खबर आप लोगों के लिए है और लोगों को शेयर करने के लिए भी है। और साथ ही सवाल पूछना है आपको अपने बैंकों से, क्या आपका डेटा सेफ है या नहीं है। चलते हैं इस खबर की तरफ। खबर यह है कि 15 दिन पहले सिंगापुर की एक कंपनी जिसका नाम है क्लाउड एस ई के, उसने एक जानकारी दी थी, भारतीय मीडिया में लगातार छपी है, हमारे देश में छपी है। साइबर सिक्योरिटी टीम को और देश की पुलिस को, साइबर सिक्योरिटी टीम को ये खबर भेजी गई कि 90 लाख लोगों का डेटा बिक रहा है यहाँ पर ऑनलाइन। इसमें statebankofindia के ग्राहकों की ज़्यादा बड़ी तादाद है जो लोग फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन इधर से उधर करते हैं। इसमें इन्होंने बताया कि रूसी भाषा में डार्क वेब साइबर पर एक चीज़ मिली है। यहाँ पर एक खतरनाक हैकर ने 1.2 मिलियन डेटा उसका मुफ्त विज्ञापन दिया है, मुफ्त में विज्ञापन दिया है। उसके बाद इसमें जब पता किया गया और इसके बाद बाइडन कैश वेबसाइट पर तकरीबन 7.9 मिलियन जो कार्ड धारक हैं, जिनके पास कार्ड है, एटीएम, डेबिट, क्रेडिट कार्ड, उनका डेटा यहाँ पर शो हो रहा है। इसमें क्या-क्या चीज़ें दिखाई जा रही हैं, इसमें जो सबसे बड़ा नाम है कि किन बैंकों का नाम आया है, सबसे पहले आप वो जान लीजिए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसके अलावा solutions LLC, American Express. American Express के कार्ड भी भारत में बहुत ज़्यादा तादाद में लोग यूज़ करते हैं। इनका डाटा और इनमें जो कार्ड की कैटेगरी अलग अलग होती है, जैसे कि मास्टर, उसमें सबसे ज़्यादा वीज़ा की तादाद थी। आप लोगों के पास वीज़ा है तो ज़रा चेक करा लीजिए। मैं यहाँ पर जो जानकारी लीक हुई है, ये जानकारी लीक थी S S N, card detail, C V V, ये सारी जानकारी यहाँ पर लीक थी जो मुफ्त में वहाँ पर वो हैकर बेच रहे थे। इसमें जो वीज़ा कैटेगरी के कार्ड हैं उनकी संख्या तकरीबन बताई जा रही है चार लाख चौदह हज़ार। उसके अलावा पाँच लाख आठ हज़ार डेबिट कार्ड, इनकी डिटेल यहाँ पर मौजूद थी। और उसके अलावा जो बैंक डिटेल में आप ईमेल देते हैं उसका पूरा डेटा यहाँ पर लीक था। अब क्लाउड एसईके ने तो बता दिया कि 90 लाख लोगों का डेटा यहाँ पर बेचा जा रहा है, लेकिन कोई हलचल मची नहीं थी, लोगों ने खबर को भी बुला दिया। अब ख-, कल खबर आती है दिवाली के दिन कि तकरीबन 4 लाख लोगों का स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के जो कस्टमर हैं, दो ठगों के पास से उनका डेटा बरामद हुआ है। झारखंड के गिरिडीह में कार में बैठकर कुछ लोग साइबर ठगी को अंजाम दे रहे थे। पुलिस को गोपनीय सूचना मिलती है और वहां के जो डीएसपी हैं संजय राणा और उनके साथ साइबर थाना प्रभारी आदिकांत महतो, इनकी टीम उन पर छापा मारती है। दो लोगों को गिरफ्तार किया जाता है जिनका नाम दुलारचंद मंडल और सुजीत कुमार। दो साथी इनके फरार हो गए वहां पर जो इनके साथ बैठे हुए थे, जिसमें एक का नाम बबलू मंडल और दूसरे का नाम रुपेश कुमार था। इनके पास से कैश बरामद होता है चौदह हज़ार छः सौ रुपये। उसके अलावा सात महंगे फ़ोन, छः एटीएम और एक कार जिसमें बैठकर ये लोग ठगी को अंजाम दे रहे थे। दो लोग भाग गए, पुलिस के आने, पुलिस को देखकर दो को गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद इनके मोबाइल को छाना गया तो मोबाइल में से तकरीबन 32 लाख रुपए की ट्रांजैक्शन मिली। 32 लाख, ये ठग 32 लाख का काम अंजाम दे चुके थे, कुछ कैश इनके पास भी था। इसके अलावा चार लाख लोग, चार लाख लोगों की जो फाइल थी उसको पीडीएफ या वर्ड में जिसमें भी सेव कर रखी थी वो उनके पास हुई मिली। इनमें 1 लाख आईटी कर्मचारियों के नंबर हैं। आईटी कर्मचारी जो आईटी से जुड़े हुए हैं और वो इनका साथ दे रहे थे या वो इनके टारगेट पर थे, ये तो आगे इनकी पूछताछ में ही पता चलेगा। इसके अलावा 10,000 जो बड़े उद्योगपति हैं, बड़े कारोबारी हैं, उनके नंबर इनके फ़ोन से बरामद हुए। इसके अलावा इनके पास से 6,000 लोगों का जो SBI में खाता बंद हो चुका है जिनका, उनके संदेश, इनके मैसेज इनके फ़ोन पर मिले। यानी कि ये लोग उन खातों को भी कहीं ना कहीं चलाने की या उनसे काम लेने की कोशिश कर रहे होंगे जो लोग खाता बंद कराने के लिए एप्लीकेशन दे चुके थे और खाता बंद हो चुका था, उनका विवरण भी इनके पास से बरामद हुआ है। और 1000 क्रेडिट कार्ड्स की डिटेल इनके पास से मिली है। अब सोचिए किस तादाद में ठगी को अंजाम ये लोग देने वाले थे, किस कदर का डाटा इनके पास में मौजूद था। सवाल बहुत खड़े हुए हैं। न सिर्फ क्रेडिट कार्ड की डिटेल है, बल्कि लोगों के बड़े बड़े उद्योगपति, डेबिट कार्ड, एटीएम कार्ड और स्टेट बैंक की पूरी की पूरी फाइल सही मिली है चार लाख लोगों की। अभी ये कहाँ से लीक हुई? क्या अंदर से लीक हुई या इन्होंने साइबर किसी हैकर का इस्तेमाल किया है हैकिंग के लिए? अगर हैकर ने हैकिंग की है तो फिर तो सवाल जब भी खड़ा हो रहा है कि क्या हमारा डेटा सेफ़ है, क्या हमारा पैसा सेफ़ है। आपके घरों के भी लोगों के SBI में खाते होंगे, हमारे घरों के भी हैं, सबके हैं। और सबसे बड़ा देश है स्टेट स्टेट बैंक और सबसे बड़ा बैंक है देश का स्टेट bankofindia. और ऐसे में अगर यहाँ से इन्हीं लोगों के पास चार लाख लोगों का डेटा मौजूद है, जो लोग आराम से कार में बैठकर ठगी को अंजाम दे रहे हैं, तो किन का पैसा उड़ा रहे हैं भाई? लोगों की खून पसीने की मेहनत की कमाई का ये लोग पैसा उड़ा रहे हैं, उनसे फ्रॉड कर रहे हैं। यहाँ पर मेरा एक आपसे ये भी कहना है कि कोई भी अनजान फ़ोन आए, ओ टी पी चाहे सगे संबंधियों को ही ना क्यों ना हो, मत बताएं, मना कर दें, सेकंड से पहले फ़ोन काट दें। कोई लोन का ऑफर दे रहा है, कोई लॉटरी का ऑफर दे रहा है, कोई फलानी जगह जॉब का ऑफर दे रहा है, उसके नाम पे ओ टी पी मांग रहा है, डिटेल मांग रहा है, तो बिल्कुल भी शेयर ना करें। अगर ऐसा करेंगे तो नुकसान हो सकता है। आज इन लोगों के पास इतने बड़ी तादाद में अगर डेटा मौजूद है तो इसमें किसकी कमी है, किसने आखिर ये सारी चीज़ की है, किसने फ्रॉड किया है बैंक के साथ, कौन है वो शख्स जो लगातार बैंकों का डेटा चोरी कराने में इनकी हेल्प कर रहा है। साइबर सिक्योरिटी टीम लगी हुई है, पुलिस लगी हुई है और जल्दी हो सकता है कुछ बड़े लोगों का नाम भी इसमें साम, सामने आ जाए, तो हमारी इस पूरी खबर पर नज़र बनी रहेगी। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। किसी और खबर में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।